तो आज का वीडियो होने वाला है एक smart plug के ऊपर, या आप सॉकेट भी कह सकते हो, smart socket. मतलब उस सॉकेट में आप कोई भी चीज़ लगाओगे और उसे आप alexa या फिर अपने फ़ोन में alexa है उसके थ्रू ऑपरेट कर सकते हो, ऑन ऑफ कर सकते हो। तो हमारा सबसे पहला स्टेप है सिनरिक वेबसाइट पर रजिस्टर करना है। तो यार सबसे पहले आपको किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, उसमें सिनरिक टाइप करना है। सिनरिक टाइप करने के बाद आपको सबसे पहला रिजल्ट जो दिखेगा उसे ओपन कर लेना है, फिर साइन इन करना है आपको। इस वेबसाइट में मैं ऑलरेडी रजिस्टर कर चुका हूँ तो मैं लॉगिन कर लेता हूँ। तो रजिस्टर करने के बाद आपको यहाँ पर इस तरीके से ओपन हो जाएगा। फिर आपको जाना है डिवाइसेस में जाना है। डिवाइसेस में जाके जो जो मैं टाइप कर रहा हूँ उस तरीके से आपको टाइप कर लेना है। जैसे मान लो आपके डिवाइस का नाम कुछ भी आप रख सकते हो, कोई भी लाइट रख सकते हो। तो मैं स्टूडियो की लाइट है तो मैं स्टूडियो लाइट रख दे रहा हूँ उसका नेम, क्योंकि उसी नाम से आप फिर उसे ऑन ऑफ कर सकते हो alexa में बोल के। तो फिर उसके बाद आपको यहाँ पर जो जो सेटिंग्स मैं कर रहा हूँ उसी तरीके से रखना है। तो इसे सेटअप करने के बाद देख सकते हो यार ऐसा आपको इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पर देख सकते हो your device is ready to connect, यहाँ पर आके लिख कर आ गया। और ये जो ऐप की और ऐप सीक्रेट, ये सब चीज़ों को आपको ध्यान से रखना है, अभी आपको आगे इसकी ज़रूरत पड़ने वाली है। तो हम सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे और एक और डिवाइस को रजिस्टर इसमें करेंगे नाइट लाइट के नाम से। आप जो भी लाइट रख सकते हो, आपको लाइट कनेक्ट कर रहे हो या फिर आप कोई फ़ैन कनेक्ट कर रहे हो, फ़ैन का भी नाम रख सकते हो आपकी, उस तरीके से उसे ऑन ऑफ कर सकते हो। तो आप देख सकते हो प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है, दोनों लाइट्स दिख रही हैं। उसके बाद आपको यहाँ जीरो कोड पे क्लिक करना है। जीरो कोड पे क्लिक करने के बाद आपको ये दोनों लाइट सेलेक्ट कर लेनी है। फिर उसके बाद nodemcu के जो पिन्स होते हैं 16 और 5, मैंने वो सेलेक्ट कर लिए। और यहाँ पर आपको अपने wifi का पासवर्ड डालना है। तो यार इसको जो आपके wifi का पासवर्ड है उसे डाल देना, एंटर कर देना। फिर उसके बाद देख सकते हो जैसे ही आप करोगे ये फाइल डाउनलोड हो जाएगी। ये कोड है, इसे हमें कंपाइल कराना है हमें arduino ide में। तो देख सकते हो आप लोगों ने बहुत सी वीडियोस देखी होंगी यार, यूट्यूब पे पढ़ी होंगी जिनमें वो अपने कोड्स दे रहे हैं, बट मैं आपको एआई का यूज़ करके कोड को बहुत ही सिंपल फॉर्म में ये वीडियो होने वाली है। मतलब आपको एआई का हेल्प से कोड मिल जाएगा और आप उसे कंपाइल करा सकते हो ईजिली। तो फिर कोड arduino ide में ओपन करने के बाद आपको लाइब्रेरी सेक्शन में जाना है, वहाँ पे जाके सिनरिक प्रो को इंस्टॉल कर लेना है, इसकी लाइब्रेरी को इंस्टॉल कर लेना है। फिर आप सारी चीज़ें रेडी हैं। उसके बाद आपको बोर्ड सेलेक्ट करना है, बोर्ड में जाके nodemcu वाली बोर्ड को सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद यहाँ पे पोर्ट में जाना है, पोर्ट में आपको जिस पोर्ट में आपने nodemcu को प्लग किया है उस पोर्ट को सेलेक्ट कर लो और कंपाइल पे क्लिक कर दो। कंपाइल करने के बाद अपलोड पे क्लिक कर देना है। सिंपल प्रोसेस है, आपने पुरानी वीडियोज़ में मैंने देखा होगा। और हाँ, अगर आपको कोई प्रॉब्लम भी आ रही है तो आप nodemcu वाली मेरी पुरानी वीडियो देख सकते हो, उसमें एरर्स को रिजॉल्व किया अगर आपको कोई एरर आ रहे हैं तो, तो एक बार उससे सेटअप करने का आपको आइडिया मिल जाएगा। तो यार प्रोग्रामिंग सेक्शन अब कंप्लीट हो चुका है। अब हम हार्डवेयर सेक्शन की बात करते हैं। तो हार्डवेयर के लिए हमें चाहिए होगा 5 वोल्ट का relay module और एक पुराने फ़ोन का चार्जर चाहिए होगा, और nodemcu तो ऑब्वियसली चाहिए ही होगा। तो इस relay module का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, nodemcu की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से जाके इसे परचेज़ कर सकते हो। तो अब बात आती है वायरिंग की, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। वायरिंग को बहुत ही ध्यान से करना। तो जिस जिस पिन्स में मैं कनेक्ट कर रहा हूँ nodemcu को, उस पिन में आपको कनेक्ट करना है और relay module में दोनों में कनेक्शन करना है। तो वायरिंग को और भी इजी बनाने के लिए मैंने इसका Diagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप वहाँ से जाके वायरिंग्स को ईजिली चेक कर सकते हो और उसे समझ कर आप वायरिंग अपने हिसाब से भी कर सकते हो।
तो वायरिंग कंप्लीट करने के बाद nodemcu को एक बार पावर करके चेक कर लूँगा कि वो अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। तो पावर देते ही देख सकते हो उसमें लाइट ऑन हो जाएगी और nodemcu इसका मतलब कनेक्ट हो चुका है आपके wifi से। तो इसे बनाने में सबसे चैलेंजिंग पार्ट ये था कि इसमें सारे कंपोनेंट्स को फिट करना एक के अंदर एक, यार वो बहुत ही मुश्किल वाली बात थी, बट कैसे भी करके मैंने इसे एडजस्ट करके कर दिया। सारी चीज़ों को एडजस्ट करने के बाद मैं बॉक्स को अच्छी तरीके से क्लोज कर दूंगा। तो हमारा डिवाइस रेडी है अब यूज़ करने के लिए। इसके बाद हमें alexa ऐप खोलना है, वहाँ पर जाके हमें स्किल्स वाले सेक्शन में जाना है और स्किल्स वाले सेक्शन में जाके सिनरिक प्रो को हमें ऐड करना होगा। स्किल में जाके सर्च करेंगे सिनरिक प्रो, वहाँ पे मिल जाएगा, उसे ऐड कर लेना है। और एक सबसे इंपॉर्टेंट बात यार, उसी सिनरिक अकाउंट को ऐड करना जो हमने पिछले अभी बनाया था अकाउंट, उसी अकाउंट को आपको इसमें ऐड करना है, कोई और दूसरे अकाउंट को मत कर देना। तो अकाउंट जैसे ही लिंक हो जाएगा इसके बाद ये अपने आप सर्च करने लगेगा, दोनों ही डिवाइसेस को ये अपने आप सर्च कर लेगा। हमारी जो दोनों डिवाइस थी स्टूडियो लाइट और नाइट लाइट के नाम से हमने सेव की थी। तो सर्चिंग में थोड़ा टाइम लग सकता है। उसके बाद देख सकते हो सर्च करने के बाद आपको दोनों लाइट शो करने लगेंगे, दोनों को आपको ऐड कर लेना है, एक एक करके सेटअप करना होगा। और इसमें आप ये पूछेगा, आप स्किप भी कर सकते हो कि कौन से रूम में है आपका ये, तो इसमें आप स्किप स्किप कर दो। और फिर उसके बाद देख सकते हो दोनों प्लग्स वाले ऑप्शन में आपका ये आ जाएगा। तो अब बारी है टेस्टिंग की। तो टेस्ट करने के लिए मैं इसे प्लग कर देता हूँ एक नॉर्मल से एक्सटेंशन में। उसके बाद देख सकते हो अब मैं इसमें जो भी चीज़ों को लगाऊंगा उसे अब मैं alexa के थ्रू कंट्रोल कर सकता हूँ। देख सकते हो मैंने एक लाइट कनेक्ट कर दी, आप दोनों को साथ में भी चला सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देख सकते हो मैं ऑन ऑफ कर रहा हूँ तो alexa के साथ ही ऑन ऑफ हो जा रहा है। अभी मैं आपको अपने फ़ोन से करके दिखा रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको अपने alexa एको डॉट से भी करके दिखाऊँगा। Alexa turn on studio light, Alexa turn off studio light. तो देख सकते हो हमारा जो smart plug यार बहुत अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है। इसे मैंने अपने डेस्कटॉप के पास इंस्टॉल कर दिया है। देख सकते हो ये एक्सटेंशन बोर्ड लगा हुआ है, इसके ऊपर मैंने इसे इंस्टॉल कर दिया। अब देख सकते हो मैं जब भी चाहूँ alexa की हेल्प से ऑन ऑफ कर सकता हूँ। तो आप लोग को ये smart plug कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। और यार अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।